किसान भाइयों जैसा कि आप देख पा रहे हो इंडो फिल का ऑक्सी गोल्ड चोड़ी पत्ती के लिए खर्पतवार नियंत्रण में बहुत ही अच्छा है और बहुत ही फाइदे मनें काफी अच्छा रिजल्ट मिलता है इस प्याज में और लसन में बहुत ही बढ़ी रिजल् कि अगर जो तैनि शीया हुगा तो भी डोज उतना ही अगर जो हमारा है एक इंची से कम खर्पतवार है तो अभी इसका दोज उतना ही लेता है और कितनी नमी मेंसका इसक्तमाल करना है मैं आपको वह सारी चाँ दिखाऊंगा तो आईए पहले तुम्हें आपको खर्पतव वाला पंप है इससे से इस्तेमाल करना है क्या होता है कि बहुत ज़्यादा गेस नहीं बनाता है और जो हमारी दवय होती हो ऊड़के यहाँ नहीं जाती सीधी पत्तों की ऊपर गिरती है और नमी नमी तो परियाप्त होना चाहिए जिससे क्या होगा कि हमारी फसल पे कम से कम नमी ज्यादा बनी रहेगी तो और जो अगला हम पानी छोड़ते हैं उसका टाइम प्रेट भी हमें ज्यादा से ज्यादा मिल जाएगा जिससे कि खर्पतवार होता है वह काफी तरीके से सुख जाएगा तो आप आईए देख लीजिए किसमें कितनी हाइट का खर्पतवार है तो हमें कौन सा लेना है और दवई कितनी मात्रा में लेना है जैसा कि आप देख पा रहे हो यह हमारे एक इंचि उससे थोड़ा सा उपर खर्पतवार है इस समय पे जब हम 15 लिटर का जो पंप रहता है उसमें जो आकसी फ्लूरोफीन है 23.5% EC खर्पतवार नियतरन चोरी इस से ज्यादा बिलकुल नहीं लेना है क्योंकि इतनी मात्रा में हमारे खर्पतवार है उसे खटम कर देगा वहीं अगर घर्पतवार एक इंच से नीचे है शुरू आती दोर उसके उगने की जैसा कि आप देख रहे हो बारिक है यहां पर यहां पर अगर जो आप तीन एम काम करेगा उसे भी खतम कर देगा और अगर जो यह उगने की पोजिशन पर है आप बिल्कुल छोटा सा देख पा रहे होगे यहां पर यह इस प्रकार का अगर जो उग रहा है और आप शब शुरुवात में पहले पानी में ही देना चाह रहे हैं इसे तो आप धाई यहीं पर अगर आपकी इसकी हाइड बढ़कर भी जो आपके पत्ते हैं यह जल जाएंगे पर हां इतना जरूर है कि जो नहीं पत्ता आएगा और साफ सूतर आएगा यह पत्ता डेमेज बैले जाएगा गिर जाएगा तो किसान भाहिजर यह तो फ vita दिकंपो जानकारी किसान है यह सकते हैं 20 ceremony 15 अव्म में किसले किसी कमेंट करकर ज़रूर हैं अपने और घृत मेंत्रों सांजाकरे करें और ऐसे वीडियों के लिए हमारे साथ बने रहे आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद